अगर आप डेली सुबह सुबह खाली पेट दवाइयाँ खा रहे हैं, गैस के लिए आपने बहुत सारे उपाय कर लिए, आपने बहुत सारी तरह तरह की दवाई खा ली, आपने HOME REMEDIES कर ली, लेकिन कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो ये नुस्खे बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव और बहुत ही ज़्यादा साइंटिफिक रिसर्च बेस्ड हैं। दोस्तों, आपके पेट में बन रही गैस, ब्लॉटिंग और इसके साथ में फ्लैचुलेंस होने के दो कारण होते हैं। सबसे पहला कारण दोस्तों कि पेशेंट का खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। अगर आपका खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा है प्रॉपर तरीके से तो आपको फ्लैचुलेंस या आपको ब्लॉटिंग, पेट फूल रहा है, पेट चढ़ सा रहा है, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बन रहा है, इस तरह के लक्षण आपको मिलेंगे। दूसरा कारण होता है आप पानी कम पी रहे हैं। पानी कम पीने से आपका खाने जो डाइजेशन होता है प्रॉपर तरीके से वो नहीं होता है। तीसरा कारण होता है आप खाना खाते समय आपके पेट के अंदर थोड़ा बहुत हवा चला जाए, एयर आप निकल जाए। तो ये तीन ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण होते हैं जिनकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा गैस, ब्लॉटिंग, अपच रहती है और आपका पेट फूलता चला जाता है, आपको लगता है पेट चढ़ता चला जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों चौथा कारण जिसमें आपको अगर constipation की शिकायत लंबे समय से रहती है तब भी आपको बहुत ज़्यादा ब्लॉटिंग और गैस acidity की समस्या हो सकती है। पांचवा कारण दोस्तों, अगर आप ऐसी चीज़ें खा लें, अलग प्रकार की चीज़ें खा लेते हैं, उनकी वजह से भी एक दूसरे के इनिमिकल होती हैं, उसकी वजह से भी आपको गैस और ब्लॉटिंग हो सकता है, फ्लैचुलेंस हो सकता है। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा गैस और आपके फ्लैचुलेंस ब्लॉटिंग को ख़त्म करने के लिए, जीरा। और जीरा एक ऐसी चीज़ है जिसकी मदद से आप पेट में बन रहे गैस को, हाजमा को सही कर सकते हैं, साथ ही साथ ये ब्लॉटिंग और जो पेट आपका चढ़ रहा है उसे भी आप ठीक कर सकते हैं। जीरा आप दो तरीके से खा सकते हैं, एक तो आप इसका पाउडर बना सकते हैं, दूसरा आप इसे हल्का सा तवे पर भून करके खा सकते हैं। आधा चम्मच पाउडर आप जीरे का लीजिएगा और इसे गुनगुने पानी के साथ उबाल लीजिएगा। उबालने के बाद में बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। एक गिलास गुनगुने पानी के साथ में इसे सेवन कर लीजिएगा। आप देखेंगे आपको बहुत आसानी से और जल्दी गैस पास आउट हो जाएगा और आपका फ्लैचुलेंस, ब्लॉटिंग जैसी दिक्कत हो रही है, आराम मिल जाएगा। दूसरी चीज़ दोस्तों जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा, अजवाइन। अजवाइन के अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके पेट के अंदर सीक्रेशंस को बढ़ा देती हैं। सीक्रेशन बढ़ने के साथ ही साथ ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती हैं, जिससे कि आपके पेट के अंदर जो खाना सड़ रहा है उसे सड़ने नहीं देता है, सड़ने से बचाता है। गैस बनना, पेट में ब्लॉटिंग होना, इसे मेडिकल लैंग्वेज में फ्लैचुलेंस कहा जाता है। और अजवाइन के अंदर दोस्तों थाइमोल पाया जाता है और ये थाइमोल एक ऐसा कंपाउंड होता है जो आपके गैस को बाहर निकालने में, आपके खाना पचाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो अजवाइन आपको ज़रूर खाना चाहिए। अजवाइन खाने का तरीका सबसे आसान होता है।
15 मिनट खाने के या तो पहले लीजिएगा या फिर आप बाद में रात में सोते समय ले सकते हैं। इसकी आधा चम्मच फांक आप गुनगुने पानी के साथ डायरेक्टली ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा और इफेक्टिव तरीका अजवाइन का होता है, जो आपके पेट के अंदर ब्लॉटिंग बन रहा है, गैस बन रहा है, आपका पेट चढ़ सा रहा है, आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनता है, उसे आप ठीक कर सकते हैं। तीसरी चीज़ दोस्तों जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा, बहुत इफेक्टिव है, सबसे ज़्यादा ये यूज होने वाली प्रॉपर्टी है जो आपके घरों में सब्जियों में यूज होता है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ हींग के बारे में। अगर आप हींग का सेवन नहीं करते हैं तो आप इसका ज़रूर सेवन कीजिएगा। हींग के अंदर कई सारी ऐसी प्रॉपर्टीज होती है जो बहुत आसानी से आपके पेट के अंदर सीक्रेशंस को बढ़ाती हैं, साथ ही साथ ये kabj को भी दूर करती है। kabj की शिकायत दूर होती है तो आपके पेट के अंदर गैस बनना, ब्लॉटिंग होना, पेट चढ़ना, अफरा चढ़ना या पेट में हल्का फुल्का दर्द होना गैस की वजह से ये दूर हो जाती है। अगर आपने हींग का सेवन अभी तक नहीं किया है तो आज से हींग का सेवन जरूर कीजिएगा। आप अपने गैस को घर पर रह करके ठीक कर सकते हैं बिना किसी मेडिसिन के। अगर आप डेली सुबह सुबह खाली पेट दवाइयाँ खा रहे हैं गैस के लिए, आपने बहुत सारे उपाय कर लिए, आपने बहुत सारी तरह तरह की दवाई खा ली, आपने HOME REMEDIES कर ली, लेकिन कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो ये नुस्खे बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव और बहुत ही ज़्यादा साइंटिफिक रिसर्च बेस्ड हैं। चौथी चीज़ जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा दोस्तों, जिंजर यानी अदरक। अदरक के अंदर कई सारी ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो आपके लिवर को स्ट्रेंथ करती हैं, साथ ही साथ आपके लिवर को मजबूत करती हैं। लिवर में जो कमजोरी होती है, लिवर जब वीक होता है तो इसे हेल्दी रखने के लिए आपको कई सारी दवाइयां दी जाती हैं, लेकिन अगर आप इन नेचुरल तरीकों से अपने लिवर को हेल्दी रखना चाहते हैं तो आपको अदरक ज़रूर खाना चाहिए। अदरक के अंदर कई सारी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके लिवर को हेल्दी रखती हैं, साथ ही साथ आपके गट को भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रखती है। अदरक आपके लंग्स के लिए, कॉमन कफ कोल्ड के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इस प्रकार से ये आपके पेट में बन रही गैस के लिए और ब्लॉटिंग के लिए, फ्लैचुलेंस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर बात करें अदरक आपको कैसे खाना चाहिए तो आधा चम्मच कसा हुआ अदरक आपको डेली ज़रूर खाना चाहिए। आप इसे उबाल करके भी खा सकते हैं, लेकिन कसा हुआ कच्चा जो अदरक होता है उसके बहुत सारे फायदे होते हैं। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप कच्चा कसा हुआ अदरक आधा चम्मच जरूर सेवन करें। आप देखेंगे आपके फेफड़ों से संबंधित बीमारियां, आपके लिवर से संबंधित बीमारियां, आपके पेट में जो बन रहा गैस है, फ्लैचुलेंस है, आपके पेट में जो बन रहा बहुत ज़्यादा अफरा है, उसे ठीक करने में अदरक बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी मेडिसिन जिसकी मदद से आपके पेट में जो बन रही गैस है, बहुत ज़्यादा जलन होता है, जब आप पानी पी लेते हैं तब जाकर के आपका जलन बंद होता है, तो ऐसी स्थिति में आपको होम्योपैथी का कार्बोवेज थर्टी पोटेंसी में मेडिसिन लेना चाहिए। इसकी चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को लीजिएगा। किसी भी प्रकार की गैस बन रही है, पेट में बहुत ज़्यादा जलन होता है, अगर आपको फ्लैचुलेंस है, ब्लॉटिंग हो रहा है, पेट के अंदर अफरा चढ़ रहा है, आपको लग रहा है कि पेट में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, पानी पीने के बाद अगर आराम मिलता है, ऐसी स्थिति में आप कार्बोवेज थर्टी पोटेंसी में बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही असरदार ये दवा मैं आपको बता रहा हूँ। इसे आप चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को उपयोग कीजिएगा, बहुत आसानी से आपकी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएगी और आसानी से आपको जो पेट में बन रही गैस है, इससे होने वाली जो समस्याएं हैं उससे आप बच सकते हैं। फ्रेंड्स, मुझे आशा है आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर आप इस तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। कई सारे फ्रेंड्स शेयर कर रहे हैं और कई सारे ऐसे लोग हैं जो अनगिनत दवाइयाँ खा रहे हैं लेकिन उनकी गैस में कोई रिलीफ नहीं हो रहा है। मैं फिर मिलता हूं इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद। अगर आप इस तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा जो अनगिनत दवाइयाँ खा रहे हैं लेकिन उनकी गैस में कोई रिलीफ नहीं हो रहा है। मैं फिर मिलता हूं इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।